एर इस वाटर एंड एर वर मेड़ पॉटिकल डैट कुड मिक्स किया था कि उसने इंब्सर्फ किया था कि वाटर जो है वह सिरफ वेपरेट होके एर में मिक्स होता है तो इसका मदल बसाए एर और वाटर पार्टिकल के बने हुए जिस वज़ा से वह मिक्स होते इस चीज न इस वह इसको आइडिया दिया था कि जो आटम्स एक्जिस्स करते शाब मंकपार्टिकल कि पंचेहल को साथ इस धाय होते हमको सबस्सर्ट बार्टिकल करेंग हों है निक हगात मस्पार्मिक मोद्रक्टमस का तर्मस में मादल टिस्क्राइब करें थामस घे झाँतुंब नेघे निय्टे कर पॉस्टिकल तंटन पार्टिकल्स यो इस पेंश उसके का लिया ज़ुग को आलेन्ममा युहाई कि Electrons की Arrangement किस तरह होती है यह जार समयने वाली बात है कि Bohor and Rutherford work order theoretically model for the atom in which the electrons are arranged in the layer around the nucleus उन्होंने बड़ी डिटेल के साथ Bohor और Rutherford ने इस चीज़ पर काम किया कि nucleus के गिर्द जो Electrons की layer किस तरह है अब उसके बारे में बताते हैं कि Each layer a shell can hold a certain number of electrons कि जो हर shell है उसमें electron की तदास specific होती है वो किस तरह होती है कि the first shell can hold a maximum of two electrons जो पहला shell है उसमें maximum से maximum दो electron आसकते हैं जैसा कि अब यह helium सब सुपर राइट साइड पर यह देख सकते हैं कि इसमें maximum दो shells हो किये जा रहे है the second shell can hold a maximum of eight electron जो second shell है उसमें maximum से maximum eight electrons आसकते हैं जैसे कि अब यह neon जिसके ओपर लिखवा है N2 और 8 लिखवा है कि इसमें पहले shell में दो और दूसरे में eight electrons हैं ठीक है जो third shell है उसमें maximum से maximum 18 electron आसकते हैं लेकिन यह eight के ओपर फिल हो जाता है filling each one until all the electrons are in place तो जब तक पहला shell complete होता हम दूसरे shell के तरफ नहीं जाते हैं जब दूसरा shell complete होता है उसके बाद हम तीसरे में जाने पहले में दूसरे में eight हैं तो टोटल में रपास ten होंगे तन एलेक्ट्रोंज होंगे तब भी जाकि मारे पास दो शेल्फ फुल होंगे पहले में हम दो रखेंगे दूसरे में आठ रखेंगे फिर उससे अगले में हम आठारा नाख सकते हैं इस तरह पहला shell complete होगा फिर दूसरा shell की बारी यह उसके बाद भी तीक्से शेल की बारी आएंगे उसर्ट के विम्रे टैबल स्क्राइब के अचि है एक झातमिं बाद इस और से आडडियो एक न्बर फिर इस भी जात इसको एक शेल में एक उर्न अहाजके करते हैं उसमें नमबद के लेक्त इक कितने दो तो फिरसे sudon में के बाद इंग निद्म पारिसन लेक्ट्यम इसको एलाई से बिलेंट करते हैं, इसके अटामिंग नमबर तीन है, नमबर अफ लेक्टरोंस तीन है, तो पहले शल में दो और दूसरे में एक आएगा, ठीक है, यह साथ डाइगरामें शो भी किया है, किस तरह आएगा, उसके बाद ब्रीलिय में, उसका अटामिंग नमबर चार है, पहले में दो और दूसरे में भी दो आएगा, उसके बाद ब्रोन है, उसका अटामिंग नमबर पांच है, पहले शल में दो और तीसरे में तीन, इसके बाद कार्बन है, उसके पहले शल में दो और दूसरे में चार, उसके बाद निटूरिन है, उसके पहले शल में तेन एलेक्ट्रों सुमाएंगे इस तरह करके इनको बिद आया गया कि किस तरह समाइंगे क्वेस्सें ने करके αυτाने प्लेकरасे फिल्टेंगेंग फ्रेख केंपता इंड आजने से यहां रोड़ होता है प्लोटॉण प्रस्थ प्रस्थ होता है लेक्टॉण पर निज्टिव स्थ होता है नूट्रोण पर क्या होता है नूकलिस में प्रोटोन नूकलिस में प्रोटोन न्नूटन होता है वेड़ अलेक्रोण फॉंड़ ऐन एन अम लेक्त्रो आट्म में किस जगा पायरात्थ प्र प्र तो एलेक्ट्रोंस में लिक्रोंस इकलाते हैं उछिखे आफम स्पेस जो ऐंडे ثंच वाइंगे कि व करते हैं इस बारे में फूर्णा एक्सपिया हैं-ब्र हम आर्बिड पियुद्टोंस इस यहां आडे समार एं-ट की से जो फिल्ट्रोंस थे आआर्बिड थे जो वाय सेंटिस यूज चैमिकल सिंबस क्यों यूज करते हैं विकाल सब्सक्राइब अलबर दोड़ तांके जो अलिमें पुरी दुनिया में पहचाना जा सके एक्सप्रेंद इस टम नंबर अप्रोटोन इन अटम कि किसी भी अटम में नंबर अप्रोटोन को अटामिक नंबर कर सकते हैं तो यह डो आपने पेंच के क्वेस्टिन अंसर की है इसके बाद के है एकसे सब्सक्राइब अपकीई यह लाफिए